हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने वाले Bihar Police exam 2024, जो कि आज के दिन 11 अगस्त को जो पेपर हुआ है, इसमें से आप लोग अपना मैच करके देख सकते हैं कि कितना Question आपका सही हो गया है। साथ ही बात करें कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग एग्जाम हुए हैं, तो आप लोग मिला सकते हैं कि कौन सा Question आपके डिस्ट्रिक्ट में आया था और कितना आपका सही हुआ है। इससे आपको पता चल जाएगा कि रिजल्ट का अंदाजा हो जाएगा कि कितना कट ऑफ जा सकता है, क्योंकि Question बहुत आसान रहा है। साथ ही बात करें कि कौन से सेक्टर से ज़्यादा Question किए गए, इसमें हम लोग ये भी बात करेंगे, कौन-कौन से टॉपिक से बात किए गए थे ये भी बात करेंगे। यानी अगर आप एग्जाम देने वाले हैं अगले समय में तो कहीं ना कहीं आपका जो अगला एग्जाम है उससे पता चल जाएगा कि कौन-कौन से चैप्टर से Question आ रहे हैं। तो अगर बात करें तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए पहला Question बोल रहा है दाब का एसआई मात्रक क्या है, पास्कल है। देखिए एसआई मात्रक से Question पूछे जा रहे हैं, पिछले भी एग्जाम में क्या किया गया था, एसआई मात्रक से Question को पूछा गया था, तो आपको ये एसआई मात्रक को पढ़ के जाना है, याद रखना है। देखिए संविधान बनाने में कितना समय लगा था, तो संविधान बनाने में 2 साल 11 महीना लगा था, यानी बेसिक Question आपको संविधान से रिलेटेड पढ़ के जाना है, आपको याद रखना है। तो संविधान बनाने में कितना समय लगा था, 2 साल 11 महीना 18 दिन लगा था। इस इनमें से कौन सा बिहार से सटा राज्य नहीं है, तो आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ बिहार से सटा राज्य नहीं थे। ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये आपका टिक लगेगा, क्योंकि ऑप्शन में जो मौजूद रहेंगे आंसर उसी के अकॉर्डिंग टिक लग पाएगा। तो बहुत सारे ऑप्शन में थे बिहार के सटा, यानी आपका या वेस्ट बंगाल भी दिया हुआ था, यूपी भी दिया हुआ था, तो यूपी और वेस्ट बंगाल तो नहीं होगा, छत्तीसगढ़ सटा हुआ नहीं है बिहार से हमारा। देखिए सेरीकल्चर का संबंध किससे है, तो रेशम कीट पालन से है। तो देखिए साइंस से Question फिर से आ गया, सेरीकल्चर से संबंध किससे है, तो रेशम कीट पालन से। देखिए ऊपर भी साइंस से Question पूछा गया है। ये देखिए बिच्छू के डंक में कौन सा एसिड होता है, तो फॉर्मिक एसिड होता है। देखिए आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा, साइंस से Question पूछ, पूछ दिया गया है। बिच्छू के डंक में कौन सा एसिड है, तो फॉर्मिक एसिड होता है। देखिए मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ पूछा जा रहा है, तो मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला, यानी आपको याद रखना है मोहनजोदड़ो से रिलेटेड भी Question पढ़ के जाना है, और कौन से कल्चर किससे रिलेटेड है, पीसी कल्चर, सेरी कल्चर, ये सारा आपको पढ़ के जाना है। साथ ही बात करें किस चीज़ में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो किसमें किस तरीके का एसिड पाया जाता है, ये भी आपको पढ़ के जाना है, जिससे कि आपको क्या हो जाए, याद भी हो जाए और आपका Question भी बन जाए। देखिए रक्त का पीएच मान पूछ लिया 7.4, हो सकता है कि दूध का पूछ ले, ये सारा आपको याद रख के जाना है। रक्त का पीएच मान एक बार, यानी अलग अलग पीएच मान को पढ़ के जाना होगा। देखिए नेक्स्ट Question क्या बोल रहा है, रंपा विद्रोह कब हुआ था, तो रंपा विद्रोह का बात किया जा रहा है 1922 में, यानी 1922 में हुआ था, ये आप याद कर लीजिएगा, या ये रंपा विद्रोह से रिलेटेड Question आप पढ़ के जाइएगा एक बार। ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रखना होगा ब्रह्मपुत्र नदी है जो बांग्लादेश में, आपको याद रखना है जमुना के नाम से जाना जाता है। साथ ही अगर बात करें तो चाइना में किस नाम से जाना जाता है, तो सांगपो के नाम से जाना जाता है। सांगपो के नाम से चाइना में, भारत में बांग्लादेश में, भारत में जो है ब्रह्मपुत्र नदी और बांग्लादेश में क्या जमुना के नाम से जाना जाता है। अब देखिए वास्को डी गामा भारत कब आया था, तो चौदह सौ अंठानवे। आपको याद रखना है गंगा और ब्रह्मपुत्रा, यानी गंगा प्लस ब्रह्मपुत्रा मिलने से कौन सा नदी बनेगा, आपको ये सारा याद रख के जाना है कि मेघना बनेगा। फिर गंगा को किस नाम से जाना जाता है, किसमें, बांग्लादेश में, ये भी आपको पढ़ के जाना है। गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है, तो गंगा बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रख के जाना, पद्मा के नाम से जाना जाता है, वैसे आप याद कर लीजिए। अब देखिए वास्को डी गामा भारत कब आया था, तो ये मैंने बात कर लिया है, चौदह सौ अंठानवे में आया था, याद रखना है। अच्छा ये भी पता कर, कर कीजिएगा आप लोग वास्को डी गामा को यहाँ पे हेल्प कौन किया था, गुजरात का कौन व्यापारी था कि जो हेल्प किया था वास्को डी गामा को भारत आने में। देखिए किसके संचय के कारण मांसपेशियों में थकान होती है, तो किसके संचय के कारण मांसपेशियों में थकान होती है, तो लैक्टिक एसिड से होती है, याद रखना है। लैक्टिक एसिड से का कारण क्या होता है कि संचय के कारण मांसपेशियों में थकान होती है। प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था, तो प्रथम प्रथम जो विश्व युद्ध हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, उसका तत्कालीन कारण क्या था, ऑस्ट्रिया का राजा था, उसका क्या कर दिया गया था, हत्या कर देना। आपको नाम कमेंट करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है इसका नाम। अच्छा देखिए पादप कोशिकाओं में तीक्ष्णता, जो तीक्ष्णता होती है और कठोरता का कारण क्या होता है, तो आपको याद रखना है कोशिका रस से क्या होती है, रक्तिकाएं भरी होती है। कोशिका रस से भरी होती है क्या, रक्तिकाएं, याद रखना है आपको। देखिए आर्यों का मूल निवास पूछा गया था, तो आर्यों का मूल निवास क्या होता है, एशिया है, मध्य एशिया। ये भी आपको आर्यों का मूल निवास, आर्यों से रिलेटेड Question भी पूछ के जाना है, भारत को किस नाम से कौन बोलते थे, ये सारे चीज आपको पढ़ के जाने होंगे। बेसिक Question पूछे जा रहे हैं और बेसिक Question अगर आप पढ़ के जाएंगे तो आपका Question बिल्कुल नहीं छूटने वाला है। किसने कहा कांग्रेस हथियारों के बिना गृह युद्ध है, तो आपको याद रखना है सर सैयद अहमद खान ने कहा था। चलिए आगे, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला है, इंद्र का स्थान क्या उत्तर वैदिक काल में प्रजापति को मिला है। ओजोन परत दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको 16 दिसंबर याद रखना है। साथ ही और भी दिवस आपको पढ़ के जाना है जिससे कि आपका इसका Question ना छूटे। देखिए भारत के राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति, क्या बहत्तर आर्टिकल बहत्तर में बात किया गया है भारत के राष्ट्रपति को क्या क्षमादान की शक्ति। साथ ही राष्ट्रपति से रिलेटेड पकानी का को दोयो देशम वाला जो आप ट्रिक से याद करते थे उसको पढ़ के जाइएगा, प्रधानमंत्री वाला पढ़ के जाइएगा, जिससे कि आपका Question नहीं छूटेगा। आपको याद रखना होगा राष्ट्रपति पढ़ के जाना होगा, पिछले भी एग्जाम में पूछा है तो आपको राष्ट्रपति पढ़ के जाना होगा, प्रधानमंत्री पढ़ के जाना होगा। आप याद रखिएगा राष्ट्रपति, प्रधान, प्रेसिडेंट, पीएम। अगर आप स्पीकर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, थोड़ा सा बिहार के सीएम के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये सारा चीज़ आपको पढ़ के जाइएगा, थोड़ा सा आपको Question इससे नहीं छूटेगा। बाबर की मृत्यु का बात करते हैं तो 1530 में पूछा गया था, तो आपको कहीं ना कहीं आप 1226 से लेके आप 1526 तक का इतिहास तो पढ़िएगा ही, लेकिन इसके बाद का फिर आप पढ़ लीजिएगा थोड़ा सा, जो भी जो आप देखते होंगे दिल्ली सल्तनत, ये सारा आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से। साथ ही उसके बाद कहीं ना कहीं मॉडर्न हिस्ट्री पे ज़्यादा जोर दीजिएगा, मॉडर्न हिस्ट्री से एकदम बिल्कुल Question पूछा जाएगा। कौन सी नदी बिहार में नहीं बहती है, तो आपको याद रखना है रामगंगा बिहार में नहीं बहती। आ देखिए ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग Question बना था, तो रामगंगा रंगा कहाँ कहाँ बिहार में नहीं बहती है, गंगा बिहार से बहती है, याद रखना है। हिरोशिमा पर लिटिल बॉय का जो बम था वो लिटिल बॉय बम ना, लिटिल बॉय नाम से बम था, वो कब गिराया गया था, तो 6 अगस्त 1945 में गिराया गया था। तो आपको कहीं ना कहीं ये first world war, first world war ये सारा पर, फर्स्ट सेकंड थर्ड ये सारा पढ़ के जाना है आपको। वर्ल्ड वॉर। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ है? हम्पी है। विजयनगर साम्राज्य के शासक का नाम क्या था? ये सारा चीज़ आप पढ़ के जाइएगा अच्छे से। बिहार का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो गेंदा है। बिहार के बारे में पूरा पढ़ लीजिएगा, बिहार का राजकीय पुष्प कौन सा है, पौधा कौन सा है, फल कौन सा है, ये सारा चीज़ आप पढ़ के जाइएगा, जिससे कि आपको थोड़ा आसानी हो जाएगा, एग्जाम में Question बनते जाएंगे। आसान Question जितने भी दिए गए हैं, फर्स्ट देखिए हर बुक का जो फर्स्ट पेज का Question है बिल्कुल पूछा जा रहा है, हर बुक का जो फर्स्ट पेज का Question एकदम पूछा जाएगा। तो कोई भी कंपटीशन का बुक उठाइएगा जिसमें से बिहार का हो, इंडिया का हो, उससे रिलेटेड कोई भी फर्स्ट बुक पेज में, फर्स्ट सेकंड थर्ड पेज में अगर जो भी दिया हो उसको रट लीजिए। अभी से भी टाइम है आपके पास, दो तीन दिन में बहुत अच्छे से, यानी तीन चार Question तो वहां से बनेंगे ही बनेंगे। यानी बिहार का राजकीय पुष्प क्या है? गेंदा है। जजिया कर किसने लागू किया? तो देखिए ये Question थोड़ा सा डमाडोल Question है, यानी मिलता जुलता Question है और इसमें कंफर्म नहीं बता सकते हैं क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम ने पहले जजिया कर के बारे में बात किया है। सबसे पहले बात किया था मोहम्मद बिन कासिम ने जजिया कर, कर के बारे में, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने भारत लेवल पे इसको क्या किया था, इंडिया लेवल पे इसको क्या किया था, रिफॉर्म किया था, यानी लागू किया था। तो आपको ये बात याद रखना है। खैर लेकिन इसका जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या आपको आंसर देना होगा, तो इसका आप लोग देखिएगा, ऑप्शन कीजिएगा क्या होगा सही। संविधान सभा का गठन क्या हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा से रिलेटेड आप लोग जरूर देखिए, ऊपर भी Question पूछा गया कि कितने दिनों में संविधान बनकर तैयार हो गया था, कितना, ये अब देखिए संविधान सभा का गठन पूछ लिया है, तो कहीं ना कहीं संविधान से Question पूछे ही जाएंगे, तो आपको याद रखना है। बिहार का देखिए सिल्क सिटी के बारे में पूछा जा रहा है, तो आपको याद रखना है भागलपुर को क्या बोलते हैं, बिहार का सिल्क सिटी। आप सारा ये पढ़ के जाइएगा, बिहार में कौन सा कहाँ पे चीज़ क्या बनता है, ये सारा चीज़ आप पढ़ के जाइएगा। सबसे हल्का धातु क्या बोल रहा है? लिथियम है सबसे हल्का धातु, सबसे भारी धातु, आपको सबसे ये सारा चीज़ आप पढ़ के जाइएगा। थोड़ा केमिस्ट्री से हल्का जो बेसिक Question वो आपको नहीं छूटना चाहिए। देखिए एट नाइन टेंथ में जो भी Question है, केमिस्ट्री फिजिक्स बायो, ये सारे के Question और साइंस में जो भी Question है वही सारे पूछे जा रहे हैं, एकदम बेसिक Question जो कि आपसे बन सकता है। 22 जनवरी उन्नीस सौ पाँच, पाँच को कौन सी घटना हुई थी? तो खूनी रविवार हुई थी। देखिए हम, हमने क्या किया है इस चैनल पे, जो भी आप देखे होंगे खान सर, खान सर से रिलेटेड जो भी उनका नोट्स है उसको एक्सप्लेन किया, आप जाके देख सकते हैं, जिससे कि आपका बेसिक Question नहीं छूटेगा। हम एक्सप्लेन करते जा रहे हैं, जितना जल्दी हो सकता है एक्सप्लेन करने का ट्राई कर रहे हैं, है ना। हो सकता है कि हम Bihar Police का जो अठा-, अठारह तारीख को जो एग्जाम होने वाला है, यानी आप देख लीजिएगा अठारह तारीख है या उन्नीस तारीख है, तो वो सारा हो सकता है उन्नीस तक हम पूरा बायो अपलोड कर दे, हो सकता है केमिस्ट्री भी अपलोड हो जाए उस दिन। यानी आप देखिएगा, ट्राई कीजिएगा चैनल पे रहने का, जिससे कि आपको पता चल पाए कौन सा एग्जाम कब होने वाला है। साथ ही आपका उससे रिलेटेड जो Question है, हम पूरा खान सर का जो नोट्स है उसी को एक्सप्लेन कर दे रहे हैं, जिससे कि आपका रिवीजन भी हो जाए अच्छे से और एकदम पढ़ समझ में। अगर आप नहीं भी पढ़े हैं खान सर का नोट्स तो आपको एकदम समझ में बिल्कुल आएगा ही आएगा। साथ ही हम लूसेंट भी वहाँ पर कवर, कवर कर रहे हैं, तो लूसेंट से आपका Question छूटने वाला नहीं है, लेकिन लूसेंट में हो सकता है थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन हम ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई कर रहे हैं जो बेसिक बेसिक जो Question है उसमें हर Question को क्या कर रहे हैं, डील कर रहे हैं पहले से ही। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्या बोल रहा है, 22 जनवरी 1905 को कौन सी घटना हुई थी? तो याद रखना है खूनी रविवार हुई थी। देखिए 22 जनवरी 1905 यानी 1905 से लेके आपको 1919 तक का जो काम हुआ है, बहुत सारे घटनाएं घटित हुई हैं, आप याद रखिएगा। जालियांवाला बाग, ये सारा चीज़ जो हुआ है आप उसको पढ़ के जाइएगा, जिससे कि आपको Question नहीं छूटेगा। भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु कौन सा है? तो हाथी आपको याद रखना है। भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी है। सबसे ठंडा जिला कौन सा है? गया है। सबसे गर्म में भी क्या है? गया। तो बिहार से रिलेटेड आप देखिए, बिहार से कोई एकदम नॉर्मल Question पूछे जा रहे हैं, पूछा जा रहा है, आप देख रहे हैं ऊपर से Question कहीं ना कहीं बिहार से, भारत से एकदम नॉर्मल Question पूछे जा रहे हैं, बच्चों वाला Question जिस तरीके से पूछा जा रहा है। लेकिन ये सारे Question कहीं ना कहीं आपको अगर नहीं ध्यान होगा तो छूट सकते हैं आपसे, ये सब ऐसा Question है। जीवित कोशिका के खोजकर्ता कौन है? तो ल्यूवेनहॉक है। देखिए फिर से बायो से Question पूछ लिया गया है, जीवित कोशिका के खोजकर्ता कौन है? तो ल्यूवेनहॉक। आप सेल चैप्टर मैंने पढ़ाया है, आप जाके पढ़ सकते हैं एकदम बायो जो मैंने पढ़ा रखा है, आप ये चैप्टर आप पढ़ सकते हैं, एकदम ईजी वे में आपका ये Question बन जाता। गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में सम्मिलित हुए थे? तो आपको याद रखना है सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में क्या गांधी जी सम्मिलित हुए थे, पहले में नहीं हुए थे, तो आपको याद रखना है पहले में नहीं हुए थे। पटना किस नदी के किनारे स्थित है? सब लोग जानते होंगे, जो बिहार वासी होंगे या पटना से होंगे सटे हुए, तो आपको याद रहना चाहिए पटना किस नदी के किनारे, तो गंगा नदी के किनारे है। गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो बोध गया हुई। बोध गया घूमने का भी जगह है, आप जो जा सकते हैं वहाँ पे बोध गया, बोधि वृक्ष, बौद्ध मंदिर वहाँ पे आपको मिलेगा। अब देखिए हिटलर का जन्म कहाँ हुआ था? तो ऑस्ट्रिया में हुआ था हिटलर का। देखिए हिटलर के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, हिटलर का मृत्यु कब हुआ था, साथ ही हिटलर का हमने क्या क्या किया था, ये सारा कुछ कुछ पढ़ लीजिएगा जिससे कि आपको पता चल जाएगा। बिहार में गंगा की लंबाई 445 याद रखना है। टोटल भारत, भारत में अगर गंगा की लंबाई का बात करें तो 2525 है, याद रखना है। 2525 क्या है? गंगा की लंबाई है, क्या किलोमीटर याद रखना है। यहाँ 445 किलोमीटर क्या है, सिर्फ बिहार में है। तो आप स्टेट वाइज पढ़ के जाइएगा कि कौन से स्टेट में कितना बह रहा है। वैसे ही जरूरी नहीं है कि कौन से स्टेट, आप बिहार में ये तो Question ही पूछ लिए, आप टोटल लेंथ पढ़ लीजिएगा गंगा का क्या है। लोकसभा का लीडर, लोकसभा का लीडर कौन होते हैं? तो पीएम होते हैं। आपको ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मृच्छकटिकम के रचनाकार क्यों कौन थे? तो शूद्रक थे। आप रचनाकार जरूर पढ़ लीजिएगा, कौन से चीज के कौन से रचनाकार थे, ये भी बहुत अच्छे से पूछता है Question. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे Question बोल रहा है जाट जाटिन लोक नृत्य कहाँ का है? तो बिहार का, आपको याद रखना है। साथ ही बिहार के जो लोक नृत्य हैं ये सारे चीज़ आप बढ़िया से पढ़ लीजिएगा, उनके बारे में पढ़ लीजिएगा, ये कहीं ना कहीं आप Question हो सकता है पूछ ले, क्योंकि बेसिक Question ही पूछ रहा है। वन अनुसंधान केंद्र का बात किया जा रहा है तो देहरादून है। आप देहरादून से रिलेटेड और भी जो भी Question है आप यूज़ करके पढ़ लीजिए, कहीं ना कहीं Question नहीं छूटना चाहिए, कौन सा अनुसंधान केंद्र कहाँ है, ये सारा चीज़ आप पढ़ लीजिएगा। सेरीकल्चर, पीसीकल्चर, ये सारा चीज़ एकदम पढ़ लीजिएगा।
सेबी के अध्यक्ष माधवी पुरी बुच हैं, आपको याद रखना है। आप अध्यक्ष पर लीजिएगा, देखिए करंट वगैरह भी पूछ रहा है कहीं ना कहीं, आप करंट भी बहुत ईजी पूछ रहा है, फर्स्ट पेज से ही पूछ रहा है। निर-, आप करंट अफेयर जो हमने कंप्लीट करवाया है, आप देखिएगा एमसीक्यूज मैंने वहाँ पे कंप्लीट करवाया, तो एमसीक्यूज हम कहीं ना कहीं 18 से पहले ही क्या कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे। टाइम की थोड़ी सी कमी है इसलिए कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं, तो आप देखिएगा वहाँ पे करंट अफेयर्स भी मैंने कंप्लीट करवा, करवा रहा हूँ एमसीक्यूज के सहारे। अब देखिए निर्वात में ध्वनि की चाल क्या होती है, जीरो होती है। तो निर्वात में ध्वनि की चाल यानी आप देखिएगा, हो सकता है अगली बार पूछ ले निर्वात में लाइट की चाल क्या होती है, तो आप ये सारा हो सकता है पूछ ले, तो आप अगली बार याद रखिएगा लाइट का क्या होता है। धन विधेयक किस बारे में आर्टिकल में बात किया है, तो 110 आर्टिकल नंबर 110 में धन विधेयक। आप देखिए धन विधेयक हो गया, ये सारा चीज कहीं ना कहीं पूछता है Question, बहुत ईजी Question ही है सारे। अमृतसर के संस्थापक कौन है? गुरु रामदास है। अमृतसर के संस्थापक गुरु रामदास हैं। अच्छा, दसों जो गुरु हैं उनके बारे में पढ़ लीजिएगा जरूर, क्योंकि Question पूछ लेता है पांचवा गुरु कौन है, दसवां गुरु कौन है, अंतिम गुरु कौन है, कौन से गुरु थे, पहले गुरु कौन, ये सब आपसे आपको Question छूटना नहीं चाहिए। यानी ये बहुत सारे सब बेसिक Question है, ये बिल्कुल बनेगा, लेकिन अगर नहीं पता हो तो कहीं ना कहीं छूट जाएगा। एक बार भी पढ़ लीजिएगा तो आपको याद रहेगा, ये सब ऐसा Question है। चांद पर सबसे पहला कदम किसने? नील आर्मस्ट्रांग ने रखा था, तो आपको याद हो सकता है कि दूसरा कदम पूछ ले, दूसरा कदम कौन रखा था, दूसरा कदम आप क्या करिए कमेंट बॉक्स में बताइए, जिससे कि आपको याद भी हो जाए। अब देखिए बिहार विधानसभा के अध्यक्ष क्या है? नंद किशोर यादव। बिहार विधानसभा के अध्यक्ष नंद किशोर यादव। देखिए ये भी करंट से पूछ रहा है Question. बक्सर का युद्ध 1764, हो सकता है पलासी पूछ ले, ये सारा चीज आप पढ़ के जाइएगा। बक्सर का युद्ध, पलासी का युद्ध, पलासी का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, बक्सर का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था, ये सारा चीज आप पढ़ के जाइएगा। एकदम ईजी है Question. आज भी अगर आप पढ़ना स्टार्ट कीजिएगा तो 2-3 दिन में टॉपिक खत्म हो जाएगा जितना ही पूछा जा रहा है, तो मैं भी Question उससे नहीं छूटेगा। बिहार में तेल शोधक कारखाना कौन कौन सा है? बरौनी, बरौनी में याद रखना है। बिहार में कौन कौन से कारखाना कहाँ पे है वो भी आप पढ़ लीजिएगा, जिससे कि आपका Question नहीं छूटे। देखिए दुधवा राष्ट्रीय उद्यान पूछ लिया यूपी, और आपको याद रखना है यूपी से और भी Question हो सकता है पूछ ले, कौन सा दुधवा राष्ट्रीय उद्यान तो पूछ लिया, हो सकता है बिहार में और सारे इधर उधर जगह पे कोई कोई राष्ट्रीय उद्यान है वो भी आपको से क्या पूछ लिया जाएगा। साथ ही हो सकता है नेशनल पार्क से साथ साथ अगर बात करें तो हो सकता है कौन से राष्ट्रीय उद्यान में किसका कंजर्वेशन, कौन से एनिमल या ट्री का बारे में बात किया गया है, तो ये सारा हो सकता है पूछ ले डीप से थोड़ा सा Question. वैसे आप एक बार पढ़ के जरूर जाइएगा ये सारा। फुर्तीला का शुद्ध वर्तनी, देखिए फुर्तीला ये तो हिंदी से Question है, हिंदी बहुत आसान था, हिंदी बहुत आसान था, हो सकता है आपसे बन जाए बिना पढ़े भी, लेकिन एक बार हिंदी का एकदम आप सीरीज देख लीजिएगा, हिंदी का सीरीज जो होता है महामैराथन एक बार देख लीजिएगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा। किसी भी चैनल पे जाके देख लीजिए, ये नहीं मैं बोलूँगा कि मेरे ही चैनल पे, क्योंकि मेरे चैनल पे हिंदी अपलोड भी नहीं है और मैं करवाऊंगा भी, इतना टाइम नहीं है दोस्तों, माफ़ कीजिएगा, क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि मैं करवा पाऊँ, आप दूसरे के भी चैनल पे जाके देख लीजिए। आपको सिर्फ ये ध्यान में रखना होगा कि आपका एग्जाम निकलना चाहिए, एग्जाम अगर निकलेगा तो ही आपका फायदा होगा। ये नहीं कि कौन से चैनल से पढ़ रहे हैं, ये जरूरी नहीं, आपके लिए एग्जाम जरूरी है, एग्जाम इंपॉर्टेंट। तो एग्जाम इंपॉर्टेंट है यानी एग्जाम निकालना जरूरी है। चलिए नेक्स्ट Question क्या बोल रहा है, तत्व जिसका परमाणु क्रमांक 16 है वो क्या है? सबसे पहले अधातु है और सल्फर। देखिए फिर केमिस्ट्री से तो Question पूछ ही रहा है, जो अच्छा बोलता है उसके लिए एक शब्द क्या होता है, तो सुवक्ता कहते हैं उसको। हिंदी से देखिए कितना इजी Question है। वर्मी कंपोस्ट होता है क्या, जैविक उर्वरक होता है, तो आप देख लीजिएगा वर्मी कंपोस्ट को क्या बोलते हैं, जैविक उर्वरक बोलते हैं। वनस्पति, अब देखिए वनस्पति विज्ञान पौधे से संबंधित है, तो कीट विज्ञान किससे संबंधित है, तो कीड़े से संबंधित है। ऐसे ही पूछ लेगा। देखिए फंसा के Question यहाँ पे आसानी से पूछा है, वनस्पति विज्ञान अगर पौधे से संबंधित है तो कीट विज्ञान किससे संबंधित है, तो कीड़े से संबंधित है। ऐसे करके Question हो सकता है और भी पूछे, लेकिन आपको पढ़ के जाना है कौन सा विज्ञान किससे संबंधित है। ऑप्टिकल फाइबर, फाइबर के जो आविष्कारक है कौन है, नरेंद्र कंपानी है। वो आपसे ये पूछ सकता है आविष्कारक, आप या जरूर पढ़ के जाइएगा आविष्कारक पिछले भी एग्जाम में, यानी इसमें जो जो Question पूछे गए हैं इसमें से मैं बता दूं कि 70 टू 80% जो टॉपिक हैं वो पिछले आपका जो एग्जाम है उसी में से पूछे गए हैं। यानी 70 टू 80% जो Question है वो पिछला एग्जाम का जो 70-80% जो Question है उसी के टॉपिक से पूछे गए हैं। तो कहीं ना कहीं आपको एकदम बता रहा है Bihar Police का एग्जामिनेशन कि कौन से टॉपिक से हम Question पूछने वाले हैं। अब देखिए पहली महिला उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश कौन थी, तो लीला सेठ थी, तो आपको ये याद रखना है। साथ ही और भी आपको देखना होगा कि कौन सी पहली महिला थी जो सुप्रीम कोर्ट की जज रही है, ये आपको ये एकदम मुख्य न्यायाधीश रही है, सारा चीज़ याद रखना है। आपको पहली महिला आप पढ़ के जाना है, पहले पुरुष पढ़ के जाना है। तो बिहार में सोना कहाँ, जमुई जिला, आपको ये देखिए जिला से रिलेटेड Question पूछा है कि कहाँ पे कौन सा चीज़ पीता, तो आप देखिएगा अभ्रक वगैरह ये सब भी पूछ देता है, तो आप पढ़ के जाइएगा। सब्जी उत्पादन में बिहार का स्थान देखिए थर्ड नंबर पे आता है, लेकिन आपको और भी चीज़ों में पढ़ लेना है कि फर्स्ट नंबर हम लोग का बिहार किस चीज़ पे है, सेकंड रैंक में किस चीज़ पे है। तो ये सारा मैंने कहीं कहीं ना कहीं Question आपका करवा दिए, बहुत सारे Question करवाए हैं जो भी मुझे मिल पाया है, क्योंकि इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन से टॉपिक से Question पूछे जा रहे हैं। तो आप पढ़ के जाइए, एकदम बेसिक Question आप पढ़ के जाइए, जिससे कि आपका कोई Question नहीं छूटे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हो सकता है किसी और टॉपिक के बारे में बात करें, आप सजेस्ट कर सकते हैं कौन से टॉपिक का बात करें। साथ ही अगला जो एग्जाम होगा 18 तारीख को, हो सकता है उसका जो वीडियो और पहले आ जाए, यानी आपको पता चल जाएगा कि कौन सा वीडियो में किस टाइप का Question पूछा है, जिससे कि आप अंदाज़ा लगा पाएंगे। अगर आपका एग्जाम आगे है तो आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि कौन से टॉपिक से मैक्सिमम Question आ रहे हैं। हम लोग यहाँ पे क्या एकदम अच्छे से एकदम यहाँ पे कहीं ना कहीं बात कर रहे हैं, पता चल रहा है कि कौन से टॉपिक से आ रहे हैं, कौन से सब्जेक्ट से कितने Question आ रहे हैं। आप इसमें बहुत सारे वीडियो में आप समझ रहे होंगे कि कितना Question साइंस से पूछा गया है, कहीं ना कहीं हिस्ट्री से, मॉडर्न हिस्ट्री से बात करें तो देखिए साइंस का बायो से Question बहुत अच्छा है, केमिस्ट्री से Question अच्छा है, फिजिक्स से बहुत कम दिखा इस बार, पिछले बार में फिजिक्स से Question था कहीं ना कहीं ज़्यादा। तो ये सारा चीज़ बता रहे हैं कि कौन से एग्जाम्स में कौन कौन से टाइप से Question पूछ रहे हैं, तो आप उसी के बेसिस पर तैयारी कीजिए। और कहीं ना कहीं हर जो आपका कहीं ना कहीं सब्जेक्ट है उसका महामैराथन एक बार देख के जाइए। महामैराथन आराम से सो के देखिए, आपके एकदम दिमाग में एकदम फंसा रहना चाहिए, एकदम करंट में याद रहना चाहिए। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।